हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएँगे घर में पनीर कैसे बनाया जाता है। ये हमने लिया है अमूल का full cream एक लीटर दूध और ये है vinegar. आप इसको vinegar से भी बना सकते हैं, नींबू से भी बना सकते हैं, दही से भी बना सकते हैं। हम आज बनाएँगे vinegar से। दूध को एक उबाल आने तक हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे। दूध उबल चुका है, अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको नीचे उतार लेंगे। अब इसको 30 सेकंड के लिए ऐसे ही रख देंगे। अब हम इसमें vinegar डालेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा डालेंगे, ऐसे हिलाएँगे इसको। इसमें हमने लगभग ढाई चम्मच vinegar डाला है। आप देख रहे हैं कि दूध फट चुका है और पानी और पनीर अलग हो चुका है। अब इसको हम एक कॉटन के कपड़े में निकालेंगे और अच्छे से वॉश करेंगे। ये हमने एक कॉटन का कपड़ा लिया है और ऐसा हमने एक पतीला लिया है। इसके ऊपर हम इसको ऐसे रखेंगे और इसमें ये फटा हुआ दूध डालेंगे। देखिए ये पानी अब अलग हो चुका है। अब इस पनीर को हम अच्छे से वॉश करेंगे। इसको हम तीन चार बार ऐसे अच्छे से धोएँगे ताकि vinegar का टेस्ट इसमें से अच्छे से निकल जाए। ये अच्छे से धुल चुका है। अब इसको हम कपड़े में ऐसे ही बांध के आधे घंटे के लिए लटका देंगे ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए। इसको हमने आधे घंटे तक लटकाया था। अब इसका पूरा पानी निकल चुका है। इसको अब हम किसी भारी चीज़ के नीचे दबाएँगे ताकि ये अपनी शेप में आ जाए। मैं इसको सिलबट्टे के नीचे दबाऊंगी। ये काफ़ी भारी है। आप किसी भी चीज़ के नीचे दबा सकते हैं। आपकी किचन में कोई राइस कंटेनर होगा या चीनी का कंटेनर होगा, उसके नीचे भी दबा सकते हैं। इसको हम दो घंटे के लिए ऐसे ही रखेंगे। आप देख रहे हैं कि दो घंटे बाद ये ऐसा हो गया है। आप देख रहे हैं कि पनीर बनकर तैयार है। अगर आप इसको तीन चार दिन के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसका हर रोज़ पानी बदलते रहिए और फ्रीज में रख दें। ये एक लीटर दूध में लगभग 200 ग्राम पनीर बनकर तैयार हुआ है। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो आप हमारे चैनल को subscribe कीजिए, Like कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.